हरु मैं कर दो hook ओए फिद से हैप सभी का मेरा चैनल पर भहूँत 성्वागत है तो आज जो हमने टोपीक है हमारा आज है नियायल Eswar रिट कितने परिकार के होती हैं फ़ंद फ़ंचे कि प्रिकार के रिट जारी करते और तो पहले रिट के बारे सास्प्षाण साहं चारो संबंद्नी मूझा अधिकार का प्राधान अनुषयद 32 से 35 तक किया गया है सविधान के बाग 3 में मूल अधिकारों का वर्नन straight मूल का मतलब मौलिक अधिकारों का वर्नन uję यदि मूल अधिकारों का राज्ययद्वारा उलंगन कि या जाता है तो राज्य के वुरुद नियाय पाने के लिए सविधान के अनुछेद 32 के अंतरगत उच्छतम नियायल्य में और अनुछेद 226 के अधीन उच्छ नियायल्य में रिट याचिका दाखिल करने आधिकार नागरिकों को पुरदान किया गया ठीक है जी क्या गया है उच्छतम नियायल्य में क्या कर सकते हैं एक रिट याचिका दाखिल करने का क्या गया है अधिकार पुरदान किया ठीक है जी सविधान में निमलिकित आदैसों को लेक किया गया है ठीक है के मतलब इसका शरीर को सामने पेस करो दूसरा है परमदेश मैंडमेश का आग्या संटाइWhint तीस्रा का मतलब है तीसा है उतर गभल सुचित कीजिए अधिकार-प्रच्छ कुए वरंटो कि से बंधी परतक्षिक्रन है तो इसका मतलब यह कहता है यह रिट उस अधिकारी अधिकारी में जिसको अधिकारी होती है कि वुरुद्धु दायर किया जाता है जो व्यक्ति को बंदी बनाकर बंदी बनाकर रखता है इस रिट को जारी करके कैद कनने वाले अधिकारी को यह निर्देश दिया जाता है कि वह गरफतार व्यक्ति को नियायले कोर्ट में प्रेस करें इस रिट का उधेश्य मूल अधिकार में दिये गर देहिक स्वतन तरजा के सरणरक्शन का अधिकार है ठीक है का अनुपालन करने का है यह रिट बना लिया तो आप उसके खिलाब क्या कर सकते हैं एक याची के दाया करके फिर कोट क्या करेगा एक रिट जारी करके उससे रहत दिलवा सकता है ठीक जी अगला पॉइंट परमदेश परमदेश का मतर्द होता है हमने आगे बढ़ता हम आग्या देते हैं तो यह रिट निया द्वारा उस समय जारी किया जाता है जब कोई लोग अधिकारी अपने कर्तवयों को निर्भाएंट करने से इंकार करें यान कि किसका काम करने का कुछ हो और वो अपने काम करने से बना करतें जिसके लिए कोई अन्य विदिक उप्चार कोई कानूनी रास्ता ना हो सिर्फ कोई काम कर सकता है और उसके दुवारा किसी लोक पद के अथिकारी की अधिरिक्त नियाल लिया अथ्ववा निगम के अधिकार को यह दिया जा सकता है कि वह उससे सνηौप Rider करते हुए का पालन कीजिए यह लिए कि माल लिए आपने इसकूल में गायं और स्कूल में टीचर का करता है पढ़ाने का और युस्त जारी करके से उस न्यायले यह रिट किसी उठता नियायले द्वारा अधिनस्त नियायले के वुरुद जारी की जाती है इस रिट को जारी करके अधिनस्त नियायले को अपनी अधिकरता अधिकारता के बाहर कारी करने से रोगता है मानलोग किसी को कोई काम दिया गया और वो उससे बाहर काम करता है तो करने से रोगा जाजता है के द्वारा अधीनस्ति नियायर्यों को किसी मामले में तुरंत करवाई करने तथा की गई कर वाई की सूचना उंभ लगष कराने का आदिश दिया जाए लोग उसमें क्या के काम किया गया उसको तुरंत कारवाई करें ठीक है जी अगला पॉइंट हमार सामने उत्प्रेक्शन लेक रिट ओफ सेरेट औरवी तो इसका मतलब क्या है यह रिट भी अधिनस्त नियालो सब ओर्डिनेट कोड के विरुद जारी किया जाता है इस रिट क यह जारी करके अधिनस्त नियालो को निर्देश दिया जाता है की वे अपने पास संचित मुगदमे के नियर्णा लेने के लिए उस मुगदमे को वरिष्ट नियाले अथ्वा उच्ण नियाले को भीजे उत्प्रेक्शन लेक का मतलग मतलग उच्छत नियाले द्वारा में चल रहे हैं किसी मुगर्दमें का प्राइब